हेलो students, अगर आपका पेपर 22 तारीख को है, 22 फरवरी को आपका हिंदी का पेपर है, तो वीडियो को भैया पूरा देख लेना, आपकी एकदम जिंदगी संवर जाएगी। जिंदगी का मतलब आप जो एग्जाम देने जा रहे हो आपका एकदम एग्जाम सुधर जाएगा, 70 में 70 नंबर पूरे लेकर आओगे। अब देखो ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि बता दूं आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि पद्यांश कैसे हल करना है। अब देखो एक एक टॉपिक ये सब चीजें मैं बताया हुआ हूं, लेकिन ये सब रिवीजन चल रहा है आप लोगों के लिए, क्योंकि देखो 22 को जो फर्स्ट एग्जाम है वो एग्जाम है आपका हिंदी का, और अगर हिंदी का एग्जाम आपका अच्छा चला गया तो सारे एग्जाम के लिए आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। लेकिन अगर एग्जाम में ही आप गलत कर दिए, मतलब पहले एग्जाम में ही आप अच्छे से नहीं परफॉर्म कर पाए, तो भाई पूरा मजा एकदम खराब हो जाएगा। इतना आप भी समझ, अगर पहले में आप नहीं परफॉर्म कर पाए तो मजा खराब हो जाएगा। तो देखो इसीलिए मैं वीडियो लेकर आ चुका हूं हिंदी के लगातार। देखो डेली वीडियोस आ रही हैं और कम से कम टारगेट है कि 5 से 7 वीडियो डालूं, क्योंकि आपको ही पता है एक वीडियो डालकर कुछ होने हवाने वाला नहीं है कि ये सोचो कि एक वीडियो डाल दूं इसको देखकर आप टॉप कर जाओगे, तो ऐसा नहीं है। आपके पास अब बचे हुए कुछ दिन हैं, इन्हीं कुछ दिनों में पढ़ना भी है, रिवीजन भी करना है, लिखने का तरीका भी समझना है, तो देखो इसके लिए थोड़ा सा तो टाइम लगेगा। तो चलो यहाँ पर बताते हैं। और ये जो पद्यांश है ये आता है 6 नंबर के लिए आता है और गद्यांश आता है 6 नंबर के लिए। तो इसमें मैं आपको ट्रिक भी बता दूंगा कि हाँ इस तरीके से करना है। 2 नंबर आएगा संदर्भ लिखने का, 2 नंबर आएगा व्याख्या करने का, और 2 नंबर आएगा एक क्वेश्चन पूछेगा वो करने का। तो चलो यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं जो पद्यांश है, गद्यांश होता है और पद्यांश होता है, छह छह नंबर के लिए दोनों पूछे जाते हैं। और देखो मॉडल पेपर हो गया, जो रियल पेपर है, इस टाइप की चीजें प्लेलिस्ट में मैं दे दिया हूं, वहां से जाकर चले जाना और देख लेना। बाकी हाँ अब चलो इसको देखते हैं जो कि कक्षा 10 हिंदी के लिए है, पद्यांश हल करने का तरीका। और व्हाट्सएप की लिंक मैं दे दिया हूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, व्हाट्सएप लिंक, उस पर क्लिक करके डायरेक्टली ग्रुप में ज्वाइन हो जाना। फ्री में बिल्कुल पीडीएफ वगैरह वहां पर दे रहा हूं। अगर पैसे वाले पीडीएफ वगैरह चाहिए तो उसकी कोर्स की लिंक भी है, वहां से ले सकते हो। दोनों तरीके से आपको मिल जाएगा। अब देखो यहां से हम देखते हैं कक्षा 10 हिंदी पद्यांश ऐसे हल करना है। देखो पद्यांश देख लो, पुर में पुरते यहाँ है ना, पुरते निकसी रघुवीर बधु, धरि धीर दय मग में डग दय, झलकी भरी भाल कनी जलकी पुट सूख गए मधुरार भय। फिर बूझती हैं चलो अब के तक पर्ण कुटी करिहों के तह, तिय की लखी आतुर्य पिया की अकिया अति चारु चली जब तो। अब देखो ये कुल दिया गया है पद्यांश। अब इस पद्यांश में क्या करना रहेगा, चलो क्वेश्चन देखते हैं आखिर इस पद्यांश में हमें करना क्या है। सबसे पहला देखो क्वेश्चन है, इसी में जो कहा गया है कि उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए। ये जो पद्यांश दिया गया है इसका संदर्भ लिखना है। अब इस पद्यांश को पढ़ने से ये लग रहा है कि इस पे राम जी के बारे में वर्णन किया गया है। अब देखो ये किस चैप्टर में है, ये वन पथ पर है, और वन पथ पर के रचयिता कौन है, तुलसीदास जी हैं। तो चलो देखते हैं कैसे लिखना है।
सबसे पहले डालना है संदर्भ, ऐसे संदर्भ डालना काली पेन से। इतना डालने के बाद फिर लिखना नीली पेन से, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी काव्य खंड में संकलित कवितावली ग्रंथ के वन पथ पर। अब देखो ये जो वन पथ पर है इसको काली पेन से लिखना है। वन पथ पर नामक शीर्षक से लिया गया है और इसके रचयिता तुलसीदास जी हैं। अब देखो क्या कह रहा है कि जो प्रस्तुत पद्यांश है वो हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित कवितावली ग्रंथ के, जो कवितावली ग्रंथ है उसके वन पथ पर नामक शीर्षक ले, लिया गया है। कौन से शीर्षक से लिया गया है? वन पथ पर, ये जो शीर्षक है इससे लिया गया है। और इसके रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता भाई हैं तुलसीदास। इसके रचयिता कौन है? तुलसीदास जी हैं। अब इतना आपको कर लेना है, ठीक, इतना कर लोगे। अब इतना करने को जैसे देखो इसके रचयिता तुलसीदास जी हैं तो तुलसीदास जी को भी करना है काली पेन से करना है, इनको भी लिख देना है इसे काली पेन से। जहां जहां मैं अंडरलाइन करते हैं उसको काली पेन से लिखना है, क्योंकि इससे क्या होगा, जो एग्जामिनर देखेगा उसको लगेगा कि आखिर बच्चे ने यहाँ पर काली पेन नीली पेन अच्छे से उपयोग किया है, जिससे वो और अच्छे नंबर देगा। क्योंकि ये आपको पता होना चाहिए कि first impression is the last impression. अब फिर आता है नेक्स्ट, जो नेक्स्ट है सेकंड नंबर, और इसके आपके दो नंबर फुल मिल जाएंगे। फिर आता है सेकंड जो कि है श्री राम के नेत्रों से आंसू क्यों बहने लगे, श्री राम के नेत्रों से आंसू क्यों बहने लगे, ये है। तो चलो इसको देखते हैं। सीता जी की थकावट से उत्पन्न व्याकुलता को समझकर रामचंद्र जी की आंखों में आंसू आ गए। देखो श्री राम के आंखों में आंसू क्यों आए थे? क्योंकि जब सीता जी चल रही थी और चलते चलते उनके पैरों में छाले पड़ गए थे, क्योंकि वन पथ पर, नाम ये वन पथ पर, वन के पथ पर चल रही थी। अब देखो वहां पे चलेंगे तो वहां पे जाहिर सी बात है अगर कोई भी ज्यादा दूर चलेगा तो उसके पैरों में छाले वगैरह पड़ जाएंगे, पैर दर्द होने लगेगा। तो वही है, थकावट आ गई थी और जिसकी व्याकुलता देखकर श्री राम जी की आंखों में आंसू आ गए थे। अब देखो इसके बाद आता है थर्ड नंबर और इसके ही मिल जाएंगे दो नंबर। फिर आता है देखो जो तीसरा नंबर, तीसरा नंबर है कि रेखांकित अंशों की व्याख्या करनी है। अब देखो ये जो रेखांकित अंश दिया गया है इसकी व्याख्या, अब इसकी व्याख्या कैसे करोगे, चलो इसको बताता हूं। रेखांकित अंश मतलब ये देखो यहां पर ये जो रेखा किया गया है यहां से पुरते निकसी रघुवीर बधु धरि धीर दय मग में डग झलकी भरी भाल कनी जलकी पुट, यहां से लेकर यहां तक देखो रेखा है, नीचे देख रहे हो ना ये अंडरलाइन काली, तो इस चीज का इसको चलो देखते हैं इसको कैसे करना है हल। तो इसको करेंगे ऐसे व्याख्या में कि सीता जी ने गांव से निकलकर, जैसे ही सीता जी गांव से अयोध्या से निकलकर ज्यों जैसे ही दो पैर रखी, जैसे ही वे दो पैर रखी कि माथे पर उनके पसीना आ गया। उनके माथे पर क्या था? पसीना आ गया। और मधुर ओठ कपड़े की भांति सूख गए। जो उनके प्यारे प्यारे ओठ थे, मधुर मधुर ओठ थे, वो कपड़े के जैसे सूख गए। फिर उसके बाद क्या है, फिर पूछने लगी, वो फिर पूछने लगी और किससे पूछने लगी कि वो अपने पति से पूछने लगी, अपने पति से पूछने लगी कि कितनी दूर चलना है और पर्णकुटी कहाँ पहुंचकर बनाओगे, जो अपनी कुटिया है, जो पत्तों की जो कुटिया है वो कहाँ बनाओगे, आखिर हम लोग रुकेंगे कहाँ। तो ये चीजें हैं कि सीता जी ने गांव से निकलकर ज्यों ही, ज्यों ही दो पैर रखे थे, माथे पर पसीना आ गया और मधुर ओठ कपड़े की भांति सूख गए। फिर पूछने लगी कि हे प्यारे, हे श्री राम जी, कितनी दूर चलना है और पर्णकुटी कहाँ पहुंचकर बनाओगे। तो ये देखो, ये तीसरा क्वेश्चन है, इसके भी दो नंबर मिलेंगे। तो ये देखो, ये तीनों क्वेश्चन करने के दो दो नंबर मिलेंगे और टोटल मिलाकर सिक्स मार्क, जो छह में से छह नंबर, छह में से छह नंबर मिल जाएंगे, छह में से छह मार्क आपको मिल जाएंगे। तो इस तरीके से करना है। बाकी हाँ, Class 10th की तैयारी हिंदी की या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो, बहुत अच्छे तरीके से सिर्फ और सिर्फ Mobile Par School चैनल पर करवाई जा रही है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर देना, और कहीं भी दिक्कत आती है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह की, तो वहां से जाकर मुझे ज्वाइन कर लेना आप व्हाट्सएप ग्रुप में। तो व्हाट्सएप ग्रुप बिल्कुल ही फ्री है, वहां से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। तो बस दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। अब मिलेंगे आपसे और किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट में बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी।